नमस्कार, स्वागत है आपका DV News में। Madhya Pradesh में सप्ताह भर से मौसम हर पल बदल रहा है। एक सप्ताह पहले तक प्रदेश भर में जमकर बारिश हो रही थी, लेकिन फिर वही एकदम से बंद हो गई। ऐसे में मौसम बदला और धूप निकलने के बाद सुबह और शाम को मौसम में ठंडक घुल गई। इससे कई तरह के बीमारी फैलने वाले वायरस पनपने लगे हैं और वहीं सर्दी, जुकाम और बुखार होने से भी मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है। जेपी और हमीदिया अस्पताल में एक सप्ताह में मरीजों की संख्या 35% से ज्यादा बढ़ गई। जेपी में एक सप्ताह पहले तक रोजाना करीब 1200 मरीज आ रहे थे। इनमें से करीब 90 और 100 मरीज सर्दी, जुकाम और बुखार के थे, जो अब 120 से 130 तक पहुंच गई है। मरीजों की कुल संख्या 1200 से बढ़कर 1500 तक पहुंच गई है। डॉक्टरों की माने तो मानसून के बाद ठंडक होने से शरीर पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है और इसी कारण सर्दी जुकाम के मरीज बढ़ते जा रहे हैं। यही हालत हमीदिया अस्पताल में भी है। यहाँ पहुंचने वाले मरीजों में 70% बच्चे हैं। मौसम के बदलाव से बच्चों को काफी ज्यादा नुकसान हो रहा है। वहीं बच्चों को सर्दी खांसी की ज्यादा शिकायतें सुनने में आ रही हैं। ताज़ा खबरों के लिए बने रहें DV News में।